हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। एक नई रिक्रूटमेंट निकली है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये रिक्रूटमेंट है EPFO की तरफ से। दो पोस्ट हैं, एक है ssa और एक पोस्ट है Stenographer की, ठीक है। ये video मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इन दोनों पोस्ट का जो exam pattern होने वाला है वो बिल्कुल एसएससी जैसा होने वाला है। लास्ट टाइम जब ये एग्जाम कराए गए थे, ये, ये आईबीपीएस द्वारा कराए गए थे, इस बार एनटी के द्वारा कराया जाएगा। तो मोर और लेस पैटर्न एसएससी जैसा चलेगा। अगर आपने एसएससी एग्जाम्स की अच्छे से तैयारी कर रखी है तो ये पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और इसके थ्रू आप काफ़ी अच्छे नंबर ला के जॉब भी पा सकते हैं। तो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। आ, जो भी चीज़ें आपको जानने की ज़रूरत है फॉर्म भरने से पहले वो सारी यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। बाकी नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिससे कि आपकी कम से कम मेहनत में सारी चीज़ें हो जाएँ, राइट। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये ऑफिशियल वेबसाइट है EPFO की, ठीक है। दो वैकेंसीज है हमारे पास, एक तो है ssa की वैकेंसी Social Security Assistant की और एक है हमारे पास Stenographer की वैकेंसी, ठीक है। ये 2674 वैकेंसीज है और ये हमारे पास 185 वैकेंसीज हैं। तो सबसे पहले हम ssa पोस्ट के बारे में बात करेंगे। बाकी अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। एसएससी एग्जाम्स के सारे previous year पेपर आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, अलग-अलग फॉर्मेट्स में मिल जाएंगे, जिससे कि आप कम टाइम में अपनी तैयारी अच्छी कर सकें, अपनी प्रिपरेशन को जांच सकें कि किस लेवल की आपकी प्रिपरेशन चल रही है, क्योंकि मॉक फॉर्मेट में भी वहाँ पे पीडीएफ दी जाती है, ठीक। तो सबसे पहले ssa पोस्ट के बारे में बात करेंगे हम। ये ग्रुप सी की पोस्ट है, मतलब लेवल 5 की। जैसे एसएससी में हमारा ऑडिटर की पोस्ट होती है, अकाउंटेंट की पोस्ट होती है, ये उस लेवल की पोस्ट है। तो अगर एक्स सिटी में आपकी जॉब लगती है तो जो आपकी ग्रोस सैलरी बनेगी यहाँ पे लगभग 60,000 के आसपास बनेगी। अभी डीए भी इंक्रीज हो गया है, तो लेटेस्ट सैलरी कितनी होगी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज की, उसके ऊपर भी एक video बनाऊंगा जो कि आपके मोटिवेशन की तरह काम करेगी, ठीक है, और आपको पुश करेगी और ज़्यादा अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से करने में, ठीक। आ, और अगर मैं बात करता हूँ तो इसमें सैलरी जो आपकी रहेगी लगभग 60,000 अप्रॉक्स रहेगी। जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, फॉर्म कब तक भर सकते हो, 27 तारीख से रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है और 26 अप्रैल तक आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। फॉर्म की फीस की बात करूं तो SC, ST category, PWD candidates, female candidates और एक्स सर्विसमैन के लिए फॉर्म बिल्कुल फ्री रखा गया है। और अदर कैटेगरी एस्पिरेंट्स के लिए या मेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, जो मेल कैंडिडेट्स हैं एससी कैटेगरी, सॉरी, जो मेल कैंडिडेट्स हैं यूआर कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, उनके लिए जो फॉर्म फीस है वो 700 रुपये रखे गए हैं, तो जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई है, ठीक है। एसएससी एग्जाम्स में हम देखते हैं फॉर्म फीस जनरली 100 रुपये होती है, यहाँ पे 700 रुपये फीस मांगी गई है, ठीक है। टोटल वैकेंसीज 2674 है। ये स्टेट वाइज आप वैकेंसीज देख सकते हैं। इन फ्यूचर इसमें चेंज आ सकता है, बट अभी के लिए आपको आइडिया रहेगा कि आपके स्टेट में कितनी वैकेंसीज है, उस हिसाब से आप अप्लाई करेंगे। ऑल्दो आप मल्टीपल स्टेट्स के लिए एलिजिबल हैं, जब आप फॉर्म भर रहे होंगे तो आपसे प्रेफरेंस मांगी जाएगी कि कौन से स्टेट को आप टॉप प्रेफरेंस रखना पे रखना चाहते हैं, ठीक है। फिर सेकंड प्रेफरेंस, फिर थर्ड प्रेफरेंस, उस तरह आपसे चीज़ें चलेंगी, ठीक है। तो प्रेफरेंस बहुत ध्यान से भरें जिन स्टेट्स में आपको काम करना है उस हिसाब से। और वैकेंसीज आप स्टेट वाइज देख सकते हैं कि किस किस स्टेट में कितनी कितनी वैकेंसी है और किस कैटेगरी की कितनी वैकेंसी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोटिफिकेशन का लिंक होगा, वहाँ पे भी आप अच्छे तरह से रीड कर सकते हैं अगर अभी अच्छे से यहाँ पे नहीं दिख रहा है। ओवरऑल कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आप यहाँ पे देख सकते हैं। Let's move ahead. उसके बाद एक कैंडिडेट एक ही फॉर्म फिल करे, एक से ज़्यादा फॉर्म फिल करोगे तो जो लास्ट फॉर्म आप भरेंगे वो माना जाएगा, ठीक है। बाकी सारे डिस्कार्ड कर दिए जाएंगे और फॉर्म भरने में जो आपके पैसे लगे हैं फॉर्म फीस वो रिफंड नहीं की जाएगी, तो ध्यान से फॉर्म को फिल करें। एग्जाम का प्रोसेस सिंपल है, टीयर वन एग्जामिनेशन देंगे आप, ठीक है, जिसके बेसिस पर आपकी मेरिट बनेगी। टीयर टू आपका क्वालिफाइंग पेपर है जिसमें सिर्फ टाइपिंग टेस्ट देखा जाएगा और आप फाइनली आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और सिलेक्शन, ठीक है। बहुत जल्दी ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ अभी अप्रैल तक तो फॉर्म भरे जाएंगे, छब्बीस अप्रैल तक, उसके बाद लगभग एक महीने बाद आप मान के चलो मई एंड या जून में इसका एग्जाम हो सकता है टीयर वन एग्जामिनेशन, और टीयर वन का रिजल्ट भी जल्दी आ जाएगा और उसके बाद आपका स्किल टेस्ट और फाइनल रिजल्ट, ठीक। तो जिन लोगों की पहले से काफ़ी तैयारी है उनके लिए काफ़ी एडवांटेज मिलेगा यहाँ पे। जो लोग नए हैं उनके पास क्योंकि टाइम कम है तो उन्हें थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है इस एग्जाम को क्लियर करने में, ठीक। अब मैं आगे बात करता हूँ यहाँ पे, तो अब क्वालिफिकेशन क्या होगी कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है, तभी आप ssa फॉर्म को भर सकते हैं। अभी Stenographer की बात करेंगे उसमें ट्वेल्थ पास मांगा गया है, ठीक है। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है उस टाइम तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। उसके बाद स्किल टेस्ट के बारे में थोड़ी डिटेल में अभी डिस्कस कर लेंगे हम। एज की बात करें, एज अठारह से सत्ताईस साल रखी गई है, ठीक है। एज देखी जाएगी फॉर्म भरने की क्लोजिंग डेट से, ठीक है। स्टैंडर्ड रिलैक्सेशन जो मिलता है एस सी एस टी कैटेगरी को पाँच साल का, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर को तीन साल का, वो यहाँ पे मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, ठीक है। पांच सब्जेक्ट्स हैं। सबसे पहले जनरल एप्टीट्यूड मतलब रीजनिंग, तीस क्वेश्चन आएंगे एक सौ बीस नंबर के, मतलब एक क्वेश्चन हो गया आपका चार नंबर का। सही करोगे पूरे चार नंबर, गलत करोगे तो माइनस वन डिडक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपका सेम वेटेज आपकी जीके की है, फिर सेम वेटेज मैथ्स की, सेम वेटेज इंग्लिश की और कंप्यूटर की आपकी यहाँ पे वेटेज कम है, सिर्फ दस क्वेश्चन कंप्यूटर के पूछे जाएंगे, ठीक है। कंप्यूटर तो आपको यूट्यूब पे पूरा पढ़ा ही रखा है, इनके भी क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं, तो वो भी आपकी प्रिपरेशन में काफ़ी मदद कर सकते हैं। बाकी जिन्होंने डिटेल कोर्स से जो तैयारी कर रहे हैं वो अपना करते रहें, जिन्होंने अब तक तैयारी स्टार्ट नहीं की है, अपकमिंग एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं तो वो भी, भी इनरोल करके वीओडी कोर्सेज के थ्रू अपनी पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं या यूट्यूब क्लासेस भी देख सकते हैं, ठीक है। तो टोटल हमारा क्या हो गया यहाँ पे छह सौ नंबर का पेपर हो गया। इसमें से क्या होगा, पहले तो सेक्शनल कट ऑफ निकलेगी, इसमें सेक्शनल कट ऑफ भी होगी और इसके बाद टोटल मार्क्स की कट ऑफ भी होगी। जितनी वैकेंसीज थी हमारी उसके दस गुना कैंडिडेट्स, ठीक है, छब्बीस सौ समथिंग वैकेंसीज थी, लगभग twenty six thousand candidates tier उनको क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। और उनका फिर स्किल टेस्ट कराया जाएगा, ठीक है, और उसके बाद फाइनल मेरिट बनेगी। तो क्योंकि स्किल टेस्ट बहुत सिंपल सा है, टाइपिंग ही पूछी जा रही है, तो मैक्सिमम लोग स्किल टेस्ट को क्वालिफाई कर लेंगे जिन्हें भी जॉब करनी होगी या टाइपिंग सीख लेंगे। तो यही है कि टीयर वन की जो कट ऑफ होगी वो बस देखने के लिए होगी, आपको मैक्सिमम स्कोर करना है टीयर वन में, अपनी पूरी जान लगा देनी है टीयर वन एग्जामिनेशन में ही, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कहा दो तरह की cut off, sectional cut off भी है, टोटल मार्क्स के बेसिस पे कट ऑफ भी निकलेगी, नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा। अगर मल्टीपल शिफ्ट में एग्जामिनेशन होता है तो नॉर्मलाइजेशन भी होगा। जो एसएससी का नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला वो यहाँ पे इंप्लीमेंट हो सकता है ना हो, इनका अपना अलग नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला हो सकता है, ठीक है। उसके बारे में ज़्यादा जानकारी अभी नहीं है। अगर मैं आगे बात करता हूँ तो टीयर वन आपने क्वालिफाई करा तो आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट कराया जाएगा, ठीक है। इसमें जो स्किल टेस्ट है वो आपका एसएससी सीएचएसएल एग्जाम का जो पैटर्न होता है लगभग वैसा सा है, ठीक है। अगर आप इंग्लिश में इसके स्किल टेस्ट को देना चाहते हैं तो आपको 35 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड चाहिए, 10 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप हिंदी में देते हैं तो आपको 30 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड चाहिए होगी। जहां तक मुझे लग रहा है कि फॉर्म भरते टाइम में आपसे पूछा जाएगा कि आप जो टाइप स्किल टेस्ट है वो हिंदी में देना चाहेंगे या इंग्लिश में देना चाहेंगे, तो बड़े ध्यान से भरना, यहाँ पे गलती कर दी तो बाद में कुछ नहीं हो पाएगा शायद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ पे वही सारे की सारी चीजें हैं। लगभग आपको 1750 अगर इंग्लिश में दे रहे हैं तो आपको 1750 की डिप्रेशन करने होंगे, कितने टाइम के अंदर, 10 मिनट के अंदर, ठीक है। आगे मैं बढ़ता हूँ यहाँ पे सिलेक्शन का जो प्रोसेस रहेगा वही है, टीयर वन के मार्क्स के बेसिस पे सिलेक्शन होगा और दो तरह से कट ऑफ निकलेंगी, मैं बता चुका हूँ। बाकी जो फ्री वीडियोज हैं यूट्यूब पे अवेलेबल वो आप देख सकते हैं। मैथ्स की अपनी प्रिपरेशन में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। मैथ्स क्रैश कोर्स करके अगर आपके बेसिक्स थोड़े क्लियर है तो इससे भी काफ़ी कुछ सीख सकते हैं आप। इंग्लिश ग्रामर का तीन क्विक रिविजन कोर्स अवेलेबल है, साथ ही साथ जीके के काफ़ी क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं जो आप देख सकते हैं, ठीक है। ये यूट्यूब पे फ्री वीडियोज अवेलेबल हैं। Roles and responsibilities of SSA ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। डेटा एंट्री से रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, updating and maintaining the records, ठीक है, हायर ऑफिशियल्स को सपोर्ट करना, proper maintenance of data and all these stuff, ठीक है। बाकी प्रमोशनल स्ट्रक्चर कैसे होगा आप इस तरीके से देख सकते हैं। अगर मैं बात करता हूँ 2019 में जब एग्जामिनेशन हुआ था ये वाला इससे पहले, ठीक है, उसके अंदर हमारे पास वैकेंसीज थी 2189, मतलब अभी थोड़ी सी कम वैकेंसीज थी। मैं उसकी एक बार कट ऑफ आपको दिखा दूंगा कि लगभग कितनी रही थी। जब आईबीपीएस ने एग्जाम कराया था, एसएससी एनटीए ने नहीं कराया था, ठीक है। तो अब exam pattern चेंज हो गया तो कट ऑफ भी अलग ही जाएगी। और इस बार एसएससी वाले बच्चे बहुत अच्छे तरीके से सीजीएल 22 की प्रिपरेशन करी, अब सीजीएल 2023 भी देंगे, तो मुझे लगता है कि इस एग्जाम में थोड़ा सा कॉम्पिटिशन अब बढ़ जाएगा, ठीक है। बाकी पहले तो टीयर वन होता था, फिर टीयर टू होता था, उसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन होता था, तब रिजल्ट निकलता था। बड़ा मुश्किल सा प्रोसेस था, इसका भी सिंप्लीफाई कर दिया गया है, ठीक है। ये पिछली बार जो पेपर हुआ था उसकी टीयर वन की रीजन वाइज कट ऑफ आप देख सकते हैं, ठीक है। ऑल्दो इसका कुछ ज़्यादा फायदा मिलेगा नहीं इसे देख के भी, बट मैंने डाल दिया था फिर भी डेटा मैं आपको दिखाने के लिए। और ये जो आपकी मेंस की कट ऑफ है यहाँ पे वो दिखा रखी है और डिस्क्रिप्टिव की कट ऑफ नीचे दिखा रखी है।
ठीक है, अब मैं EPFO स्टेनो की बात करता हूँ, जो दूसरी वैकेंसी है हमारी, जिसकी 185 वैकेंसीज हैं लगभग। आप देखेंगे फॉर्म भरने की डेट वही है, 27 मार्च से लेके 26 अप्रैल तक फॉर्म भर सकते हैं। ये लेवल फोर की पोस्ट है, जैसे आपकी टैक्स असिस्टेंट की पोस्ट होती है, ठीक है, उस टाइप की पोस्ट होगी आपकी, जैसे स्टेनोग्राफी में एसएससी में भी होता है, ठीक है। लेवल फोर की पोस्ट होगी आपकी, जो इसमें सैलरी होगी लगभग पैंतालीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में होगी। अगर आप एक्सिटी में ग्रोस सैलरी की बात कर रहा हूँ, इन हैंड सैलरी आपकी चालीस हज़ार के आसपास हो सकती है, ठीक। उसके अलावा यहाँ पे वैकें अगर मैं बात करता हूँ डिटेल्ड वैकेंसीज कैटेगरी वाइज, आप देख सकते हैं टोटल 185 है, यूआर की 74 है, ईडब्ल्यूएस की 19, इस तरीके से चल रही हैं, ठीक है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन कैंडिडेट्स की भी वैकेंसीज आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक्स सर्विसमैन की यहाँ पे तीन वैकेंसीज हैं। जो ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वाली वैकेंसीज होती हैं वो इन्हीं में से निकाली जाती हैं, ठीक है। तो आप मान के चलें कि अगर आप हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन से बिलोंग नहीं करते तो ये सारी की सारी वैकेंसीज आपको इसमें सब्ट्रैक्ट करनी होगी टोटल वैकेंसी समझने के लिए, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे ट्वेल्थ पास मांगा गया है। मोस्ट प्रोबेबली जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है उससे पहले आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा आपका टीयर वन, अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो टीयर वन का पैटर्न अभी देख लेंगे। स्टैंडर्ड एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा अठारह से सत्ताईस साल जो एज देखी जाएगी, फॉर्म भरने की लास्ट डेट से चेक की जाएगी कि तब तक आप सत्ताईस साल के नहीं हो तो नहीं गए, अगर उससे बड़े हो तो आप एलिजिबल नहीं हो अनरिजर्व कैटेगरी से, बाकी रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज आपको मिलेगा ही, ठीक है। अगर प्रोसेस की बात करें यहाँ पे सिंपल है आपका, एक तो रीजनिंग आएगा, जनरल अवेयरनेस आएगा आपका और इंग्लिश लैंग्वेज आएगा। जैसे एसएससी स्टेनो का अगर आपने पेपर दिया हो तो उसमें भी मैथ्स नहीं पूछा जाता, इसमें भी मैथ्स नहीं पूछा जाता, बिल्कुल सेम पैटर्न है स्टेनो वाला एसएससी वाला, ठीक है। यहाँ पे बस ये है कि 50 क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन आपका चार नंबर का हो गया, यहाँ पे भी एक क्वेश्चन चार नंबर का, यहाँ पे भी एक क्वेश्चन चार नंबर का, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग, मतलब एक नंबर आपका क्या होगा डिडक्ट होगा अगर आपने गलत कर दिया, ठीक। तो ये बिल्कुल ना समझे कि चार नंबर का क्वेश्चन है तो डिफिकल्टी लेवल भी चार के आसपास होगा। डिफिकल्टी लेवल जैसा आपका एसएससी एग्जाम्स का रहता है, एसएससी स्टेनो के previous year पेपर मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाला है, आप वो अच्छे तरीके से सोल्व करें, लगभग वैसा सही पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बॉक्स फॉर्मेट में भी अवेलेबल है, उसे देख के देख लोगे आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो वो पेपर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि पिछले अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे टोटल 800 नंबर का पेपर है, इसमें से आपकी मेरिट निकाली जाएगी, इसमें भी दो कट ऑफ निकाली जाएंगी, एक सेक्शनल कट ऑफ होगी, एक टोटल मार्क्स के बेसिस पे आपकी कट ऑफ निकाली जाएगी। दस गुना कैंडिडेट्स क्या होंगे, मतलब 185 वैकेंसीज थी तो 1850 कैंडिडेट्स आपके क्या होंगे, स्किल टेस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। तो इन लोगों को स्किल टेस्ट देना है। स्टेनोग्राफी अगर आपको नहीं आती है अभी तक, ठीक है, तो आपको अभी से सीखनी स्टार्ट कर देनी चाहिए। अगर आप ये सोचें कि मैं टीयर वन एग्जामिनेशन दूंगा, अगर अच्छे नंबर आए तो स्टेनोग्राफी सीख लूंगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। इतने कम टाइम में आप स्टेनोग्राफी नहीं सीख पाओगे, स्किल टेस्ट में फेल हो जाओगे, ठीक है। अगर आपको लगता है अभी आपके पास टाइम है कि हाँ अभी से मैं बहुत ज़्यादा टाइम स्टेनोग्राफी के लिए निकाल सकता हूँ, बाकी सेक्शंस की प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, तो ही आप इस फॉर्म को फिल करें। अगर आपको लगता है एक दो महीने तक भी आप भाई आपको स्टेनोग्राफी नहीं आती, एक दो महीने तक भी आप नहीं सीख पाएंगे, तो ये Stenographer वाला पोस्ट, पोस्ट के लिए आपको अप्लाई नहीं करना है, आप पैसे ही वेस्ट करेंगे, कुछ फ़ायदा नहीं है। और फॉर्म भी महंगा है, सात सौ रुपये का फॉर्म है। तो अगर पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे आपको दस मिनट तक डिक्टेशन दी जाएगी जिसमें स्पीड होगी 80 वर्ड पर मिनट की, ठीक है। आप शॉर्ट हैंड के थ्रू से एक पेज पे लिख रहे होंगे, ठीक है। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हैं तो 50 मिनट्स मिलेंगी सेम मैटर को आपको इंग्लिश में कंप्यूटर में टाइप करने के लिए। अगर आपको हिंदी में टाइप करना है तो आपको यहाँ पे 65 मिनट्स दी जाएंगी। ये क्वालिफाइंग इन नेचर है स्किल टेस्ट, तो मैं टीयर वन जो एग्जामिनेशन है उसके बेसिस पर आपकी मेरिट बनेगी, ठीक है। डेट्स ऑल गाइज, इतना ही था, ज़्यादा कुछ नहीं है। बाकी आप इस पोस्ट के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब पे गूगल पे सर्च करेंगे तो बहुत कुछ मिल जाएगा। लेकिन हमने कम टाइम में जो भी ज़रूरी चीज़ें थी वो सारी की सारी यहाँ पे डिस्कस कर ली। टेलीग्राम चैनल पे आप previous year पेपर्स देख सकते हैं, एसएससी स्टेनो के सोल्व कर सकते हैं as a mock for this examination. And अगर आप एसएससी एग्जामिनेशन को प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप ssc cgl chsl के पेपर्स भी सोल्व कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और कंप्लीट तैयारी के लिए अगर आप एसएससी एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं 2023 को, ssc cgl 2023, chsl 2023 या अपकमिंग जो भी एग्जामिनेशन है, तो कंप्लीट तैयारी आप rbe एप्लीकेशन से कर सकते हैं, जिसमें सभी टीचर्स के कंप्लीट वीओडी कोर्सेस आपको मिल जाएंगे, जिससे कम टाइम में आप पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो आप डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप्स की मदद से टीचर से कनेक्ट करके अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं, ठीक है। हर क्लास की आपको पीडीएफ मिल जाती है, जिससे कि आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। और अपने हिसाब से आप कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। अगर आपको मैथ्स और रीजनिंग की प्रिपरेशन करनी है तो आप द्रोणाचार्य बैच के साथ जा सकते हैं। अभी मैथ्स कोर्स के साथ रीजनिंग बैच फ्री है। अगर आपको जीके की प्रिपरेशन करनी है तो जीके के कोर्स के साथ, वरना आप किसी भी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करनी है उस सब्जेक्ट का इंडिविजुअल कोर्स भी देख सकते हैं, ठीक है। So winding up this session, bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद। सारे के सारे पीडीएफ जो भी इस पोस्ट के बारे में बताया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, तो वहाँ से देख लेना।